हेलो फ्रेंड्स, Satrangi knitting पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको जो पैटर्न बताने जा रही हूँ वो छोटा छोटा सा डिजाइन है और इसको आप कार्डिगन में डाल सकती हैं, स्वेटर में डाल सकती हैं, बच्चों के स्वेटर में डाल सकती हैं, कैप में डाल सकती हैं, किसी भी प्रोजेक्ट पर आप इसको डाल सकती हैं। इसको डालने के लिए आप दो के जोड़े में फंदे लीजिए, टू के मल्टीपल में आपको स्टिचेस लेने हैं। फ्रंट साइड से पैटर्न स्टार्ट होगा। जब भी आप पैटर्न डालें तो बॉर्डर के बाद एक सिलाई सीधी और एक सिलाई उल्टी बुन लीजिए और उसी सीधी सिलाई में अगर आपको फंदे बढ़ाने हैं तो आप बढ़ा लीजिए। ये मैंने 18 फंदे लिए हैं और दो सिलाई उल्टी उल्टी बुन ली है। अब देखिए ये हमारा फ्रंट साइड है, यहाँ से हम पैटर्न स्टार्ट करेंगे। चार सिलाई का पैटर्न है, देखिए कैसे बनाया जाएगा। पहला फंदा अगर आपको बुनना है तो आप बुन लीजिए, उतारना है तो उतार लीजिए। अब वूल देखिए पीछे साइड ही रहेगा, वूल को हमें पीछे की साइड ही रखना है और इन दोनों फंदों में आगे से सिलाई डालकर, जैसे आगे से सिलाई डालेंगे दोनों फंदों में एक साथ। ये जो दो फंदे हैं दोनों में आगे से सिलाई डालनी है। ध्यान रखिएगा वूल पीछे ही है और इसको सीधा बुन लेना है, दो का एक। फंदों को सिलाई पर से अभी गिराना नहीं है, केवल आगे वाला फंदा हम सिलाई पर से गिराएँगे। अब इस फंदे को एक बार फिर से सीधा बुन लेंगे। ये देखिए दो फंदे हमने लिए थे और दो ही फंदे हमारे यहाँ पर हैं। अब वूल को अपनी साइड लाएँगे। देखिए यहाँ पर हम वूल पीछे की साइड ही रखे थे, यहाँ पर हमने वूल को अपनी साइड लेना है। अब फिर से ये दो फंदे एक साथ लेंगे, एक बार सीधा बुनेंगे, आगे वाला फंदा सिलाई पर से गिरा देंगे। अब इस फंदे को एक बार फिर से सीधा बुन लेना है। अब इस फंदे को भी सिलाई पर से गिरा देंगे। फिर से वूल अपनी साइड लाएँ, ये दोनों फंदे एक साथ लेने हैं आगे से।
दो का एक बुना, आगे वाले फंदे को सिलाई पर से गिरा देना है। पीछे वाले फंदे को एक बार फिर से बुन लेना है। अब इसको भी सिलाई पर से गिरा देंगे। वूल अपनी साइड लाएँगे, ये दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक बुनेंगे। अब फिर से हम आगे वाला फंदा सिलाई पर से गिरा देंगे और पीछे वाला फंदा एक बार फिर से सीधा बुन लेंगे। वूल अपनी साइड लाएँगे, दो फंदे एक साथ लेंगे, एक बार सीधे बुनेंगे, आगे वाला फंदा गिरा देंगे, पीछे वाले फंदे को एक बार फिर से बुनेंगे और इसको भी सिलाई पर से गिरा देंगे। पूरी सिलाई हमें इसी तरह से बना लेनी है। अब देखिए, ये हमारी पूरी सिलाई कंप्लीट हुई। यहाँ पर हमें क्या करना है कि यहाँ हम वूल को आगे लाएँगे। ध्यान रखिएगा, यहाँ वूल हमें आगे लानी है, फिर ये फंदा सीधा बुन लेना है। यहाँ पर हमने जाली नहीं डाली है और यहाँ पर हमने जाली डाली है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। अब बैक साइड से हमारी उल्टी सिलाई, पहला फंदा उतार लेंगे। अब वूल पीछे साइड ले जाएँगे और ये फंदा सीधा बुनेंगे, जो जाली का है इसको सीधा बुनेंगे और एक ये फंदा सीधा बुनेंगे। दो फंदे सीधे बुन लेंगे। अब वूल अपनी साइड लाएँगे, इस फंदे को बिना बुना उतार लेंगे। ध्यान रखिएगा, जाली से पहले का जो फंदा है उसको हमें बिना बुना उतार लेना है। वूल पीछे साइड ले जाएँगे, ये जाली का फंदा सीधा बुनेंगे, एक ये फंदा भी सीधा बुनेंगे। दो फंदे सीधे बुने, वूल अपनी साइड लाए, इस फंदे को बिना बुना उतार लेंगे। वूल पीछे साइड ले जाएँगे। अब देखिए ये जाली का फंदा और एक ये, ये दोनों फंदे हम सीधे बुनेंगे।
वूल अपनी साइड लाएँगे, इस फंदे को उतार लेंगे। वूल पीछे साइड, फिर से ये देखिए जाली का फंदा बुना और एक ये फंदा बुना, दो फंदे सीधे बुने, वूल अपनी साइड लाए, एक फंदा बिना बुना उतार लिया। वूल पीछे साइड, फिर से ये जाली का फंदा और एक ये फंदा, दो फंदे सीधे बुने, वूल अपनी साइड, इसको स्लिप किया, वूल पीछे साइड, जाली का फंदा सीधा बुना और एक ये फंदा सीधा बुना, दो फंदे सीधे बुने, वूल अपनी साइड, इस फंदे को स्लिप किया। ध्यान रखिएगा जो जाली का फंदा है वो सीधा बुनना है और इसके साथ का एक ये फंदा सीधा बुनना है और उसके बाद वाला फंदा हमें स्लिप करना है। पूरी सिलाई हमें ऐसे ही बुनकर कंप्लीट कर लेनी है। अब ये लास्ट फंदा ये हम उल्टा बुन लेंगे क्योंकि उल्टी सिलाई है। अब देखिए अगली सिलाई फ्रंट साइड से पहला फंदा उतार लेंगे। अब देखिए ये वाला फंदा जो हमने उतारा था, इसको हम ऐसे उतारेंगे, वूल आगे लाएँगे, ये दोनों फंदे उल्टे बुनेंगे। देखिए दोनों फंदे उल्टे हैं, ये हम उल्टे ही बुन लेंगे। अब इस फंदे को हम इन दोनों फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। फिर से देखिए ये वाला फंदा उतार लेना है और वूल अपनी साइड लाकर ये दोनों उल्टे फंदे उल्टे बुन लेने हैं। वूल पीछे साइड ले जाएँगे। अब इस फंदे को इसके ऊपर से गिरा देंगे, इन दोनों फंदों के ऊपर से। अब फिर से देखिए ये वाला फंदा जो सीधा दिख रहा है, थोड़ा अलग सा है, ये सीधा भी नहीं है, इसको हम उतारेंगे जो हमने पीछे की साइड से भी उतारा था, उल्टी सिलाई से भी हमने ये वाला फंदा उतारा था, इसी को हमें उतार लेना है। और वूल आगे लाकर ये दोनों जो फंदे उल्टे दिखाई दे रहे हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे।
वूल पीछे साइड ले जाएँगे। अब ये उतारा हुआ फंदा इन दोनों फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। फिर से ये वाला फंदा उतारा, वूल अपनी साइड लाए, ये दोनों फंदे उल्टे बुन लिए, वूल पीछे साइड ले गए। अब इस फंदे को इन दोनों उल्टे फंदों के ऊपर से गिरा दिया। इस फंदे को उतारा, वूल अपनी साइड, ये दोनों उल्टे फंदे उल्टे बुन लिए, वूल पीछे साइड ले जाएँगे। अब इस फंदे को इन दोनों फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। फिर से इस फंदे को उतारा, वूल अपनी साइड लाए, दोनों उल्टे फंदे उल्टे बुने, वूल पीछे साइड ले गए। अब इस फंदे को इसके ऊपर से गिरा दिया। अब देखिए फिर से हम इस फंदे को उतार लेंगे, वूल अपनी साइड लाएँगे, दोनों उल्टे फंदे उल्टे बुन लेंगे, वूल पीछे साइड ले जाएँगे और इस फंदे को इन दोनों फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। पूरी सिलाई हमें ऐसे ही बुन लेनी है। दोनों फंदे उल्टे बुने, इसको ऐसे गिरा दिया। अब ये लास्ट फंदा जो है ये हम सीधा बुन लेंगे। अब बैक साइड से फोर्थ रो, ये पूरी सिलाई हम उल्टी बुनेंगे। उल्टी सिलाई है हमारी और पूरी उल्टी ही बुन लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। ये हमारी फोर्थ रो भी कंप्लीट हो गई। अब इन्हीं चारों सिलाइयों को हमें आगे रिपीट करते जाना है और डिजाइन को डालते जाना है। देखिए मैं आपको पहली सिलाई फिर से बता देती हूँ। ये वही सिलाई होगी जो हमने यहाँ पर फर्स्ट रो बुनी है। ये चार सिलाई का ही पैटर्न है। इन्हीं चारों सिलाइयों को आगे रिपीट करते जाएँगे तो पैटर्न आता जाएगा। देखिए मैं आपको स्टार्ट करके दिखा देती हूँ। पहला फंदा उतारा, वूल हमारा पीछे साइड रहेगा। इन दोनों फंदों में आगे से सिलाई डालेंगे। दो का एक बुना, एक फंदा सिलाई पर से गिरा दिया, दूसरा फंदा सीधा बुन लिया।
वूल अपनी साइड लाए, ये दोनों फंदे एक साथ लेकर एक बार सीधा बुना, आगे वाला फंदा गिराया, इस फंदे को एक बार फिर से सीधा बुन लेंगे। फिर से वूल अपनी साइड लाएँगे, दो फंदे एक साथ बुने, आगे वाला फंदा गिरा दिया, एक बार फिर से पीछे वाले फंदे को बुन लिया। वूल अपनी साइड लाए, दो फंदे एक साथ बुने, आगे वाला फंदा गिराया, पीछे वाले फंदे को फिर से बुन लिया। पूरी सिलाई हमें इसी तरह से बुनकर कंप्लीट कर लेनी है। बहुत प्यारा डिजाइन है और बहुत सुंदर है। इसके साथ ही साथ इस डिजाइन को डालना भी बहुत आसान है। छोटे बच्चों के स्वेटर में आप इसको डालिए, बहुत अच्छा लगेगा। यहाँ पर वूल हम आगे लाएँगे और ये लास्ट फंदा सीधा बुनेंगे। देखिए, एक सिलाई मैंने बुन ली है। आगे की सिलाइयां वैसे ही बुनी जाएंगी जैसे यहाँ पर बुनी गई। बन करके डिजाइन इस तरह से आएगा। मेरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर करिए। Thank you friends for watching my channel.